Abhyaskul classes में आपका स्वागत है। वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सिंपल Harmonic Motion के बारे में। सिंपल Harmonic Motion आपके पास बीएससी का काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ में पूछा जाता है। तो सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन के साथ शुरू करेंगे। तो सबसे पहले आपको पता है कि मोशन होते हैं, ठीक है। मोशन के बाद अगर हम मूव ऑन करें तो आपके पास वर्ड लिखा हुआ है सिंपल Harmonic Motion। क्या लिखा हुआ है? Simple Harmonic Motion. Harmonic आप एक मतलब समझ सकते हो जैसे कि अगर मोशन पीरियोडिक हो तो क्या हो, अगर पीरियोडिक हो। और सिंपल का मतलब अगर वो स्ट्रेट लाइन में कंसिडर किया जा रहा है तो वो सिंपल हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले इसकी डेफिनेशन समझना, अ, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसकी डेफिनेशन के बेसिस पे ही आपके, अ, जो एक्सप्रेशन है, जो वेलोसिटी का एक्सप्रेशन है और जो डिस्प्लेसमेंट है उसका एक्सप्रेशन हमें देखना पड़ेगा। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपके पास क्या है कि किसी मोशन को सिंपल Harmonic Motion कब कहेंगे, सिंपल Harmonic Motion कब कहेंगे? अगर सबसे पहले नंबर वन कंडीशन है if it moves in a straight line. अगर क्या करे, it moves in a straight line, ठीक है, अगर ये स्ट्रेट लाइन में मूव करे। सेकंड आपके पास अगर particle, uh, if acceleration is always, always directed towards a fix point, directed towards a fix point, जो एक्सेलरेशन है वो एक फिक्स पॉइंट की तरफ हो हमेशा। और थर्ड पॉइंट है आपके पास कि जो एक्सेलरेशन है, एक्सेलरेशन है, acceleration is proportional to the, proportional to the distance, distance of the particle from the fix point, distance of the particle from the fix point. तो ये तीन बिंदु, तीन पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने हैं कि सबसे पहले अगर वो स्ट्रेट लाइन में मूव करे, अगर एक्सेलरेशन एक फिक्स पॉइंट की तरफ हो, और अगर एक्सेलरेशन डिस्टेंस के प्रोपोर्शनल हो। हम एक एग्जांपल से समझते हैं। सबसे पहले ये आपके पास, अ, मान लेते हैं कि ये आपके पास स्ट्रेट लाइन है, ये फिक्स पॉइंट है ओ। फिक्स पॉइंट को दो तीन नाम से जाना जाता है। एक इसे बोलते हैं मीन पोजीशन, मीन पोजीशन बोलते हैं। एक इसे बोलते हैं सेंटर ऑफ ऑसिलेशन, क्या बोलते हैं, सेंटर ऑफ ऑसिलेशन। और एक उसे बोलते हैं इक्विलिब्रियम पोजीशन, क्या बोलते हैं, इक्विलिब्रियम पोजीशन। कोई बात नहीं, जो मर्जी नाम हो। अब पार्टिकल क्या कर रहे हैं, टू एंड फ्रो मोशन, जैसे यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, ऐसे मूव कर रहे हैं, ठीक है, सिंपल Harmonic Motion. इसकी टेंडेंसी क्या होगी, इसकी टेंडेंसी हमेशा ओ पॉइंट पे वापस आने की होगी। आप एक झूले का एग्जांपल ले सकते हो, जैसे मैं काफ़ी बार पेंडुलम का एग्जांपल देता हूँ। जैसे आपके पास स्विंग है, जो आपने झूला देखा होगा, तो झूला कैसा होता है कि वो स्टार्टिंग में स्टैटिक पोजीशन पे है, अपनी मीन पोजीशन पे पड़ा है, जैसे ही आपने पुश किया उसे यहाँ तक लेके गए तो वो ऐसे झूलने लग जाएगा, जो पार्क में आपका झूला होता है वो झूलने लग जाएगा ऐसे, ठीक है। तो उसकी टेंडेंसी हमेशा क्या होगी कि वो वापस यहाँ पे आ जाए, फिक्स पोजीशन पे आ जाए अपनी, ठीक है। तो सेकंड पॉइंट में हमने ये लिखी है कि एक्सेलरेशन हमेशा एक फिक्स पॉइंट की तरफ होगी। अगर वो यहाँ पे गया है, अगर झूला यहाँ पे, तो उसकी टेंडेंसी यहाँ पे वापस आने की है, फिर वो यहाँ पे चला गया, उसकी टेंडेंसी वापस यहाँ पे आने की है, और फाइनली वो यहाँ पे वापस आ भी जाएगा, रुक भी जाएगा कुछ टाइम के बाद, ठीक है। और एक्सेलरेशन प्रोपोर्शनल होगी distance of the particle from the fix point. ये फिक्स पॉइंट है, मान लेते हैं कि यहाँ तक उसने एक्स डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया, ठीक है। ये कर्व्ड है, ठीक है, ये पेंडुलम का केस होता है। हमने लीनियर में देखना है कि अगर उसने एक्स डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया तो एक्सेलरेशन उसके प्रोपोर्शनल होगी। तो सबसे पहले आपके पास क्या है, ये मान लेते हैं कि एक्स है, ये एक्स डैश मान लेते हैं, ठीक है, ये ए डैश और इस तरफ से आपके पास ए है, ठीक है। अब ये पी पॉइंट पे है, कहीं पर भी पी पॉइंट पे है, मान लेते हैं कि ये डिस्टेंस उसके पास एक्स के इक्वल है, तो एक्सेलरेशन किसके प्रोपोर्शनल हो जाएगी, acceleration is proportional to distance. Third point से हमारे पास ये एक्सप्रेशन आ रहा है, और हम इसके बाद क्या लिख सकते हैं, acceleration equal to minus mu x के इक्वल लिख सकते हैं। ये कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी है। और नेगेटिव साइन क्यों, नेगेटिव साइन इसलिए क्योंकि जो डायरेक्शन है एक्सेलरेशन की वो हमेशा टुवर्ड्स ओ है, टुवर्ड्स एक फिक्स पॉइंट है। नेगेटिव साइन क्यों है, ये रीजन आपको लिखना पड़ेगा, क्योंकि because जो, अ, डायरेक्शन है, डायरेक्शन है, direction is directed towards O, directed towards O, ठीक है। डायरेक्शन किसकी तरफ है, ओ की तरफ है, फिक्स पॉइंट की तरफ है, इस वजह से नेगेटिव साइन आया है। अब हमने इस प्यारे से एक्सप्रेशन से ही चीज़ों को समझना है, ठीक है, इसको डिराइव करना है, पर उससे पहले हम समझने की कोशिश करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स। सबसे इंपॉर्टेंट टर्म है कि अगर ओ से ए का जो डिस्टेंस होता है उसे हम बोलते हैं एम्पलीट्यूड। क्या बोलते हैं, एम्पलीट्यूड बोलते हैं, ठीक है। ये मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है, ये क्या है, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है। और इस तरफ भी ये मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होगी ओ ए डैश, तो हम कोई भी एक साइड स्टडी करेंगे तो हमें पता चल जाएगा एम्पलीट्यूड क्या होते हैं। Second thing, time period. Time period मतलब कि क्या होगा, जो ओ से ए तक पहुँचने के लिए टाइम लगेगा वो टाइम पीरियड है आपके पास। तो अब आप मूव ऑन करते हैं इसकी डेरिवेशन के ऊपर वेलोसिटी के एक्सप्रेशन के लिए। तो सबसे पहले हम एफ को क्या लिखेंगे, एक्सेलरेशन को क्या लिख सकते हैं, एक्सेलरेशन को लिखा जा सकता है v d v by d x के इक्वल लिखा जा सकता है। ये टर्म हमने क्यों लिखी, कैसे लिखी ये चीज़, क्योंकि ये आपके पास एक चैप्टर था मोशन विद वेरिएबल एक्सेलरेशन। समझने के लिए आप ऐसे समझ सकते हो, जैसे एफ होता है, एक्सेलरेशन क्या होता है, rate of change of velocity होता है। तो हमने क्या किया, इसे डी एक्स से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया। डी एक्स से क्या कर दिया, मल्टीप्लाई और डिवाइड। तो ये वाली टर्म तो फिर से आपके पास वी बन गई और ये क्या बन गया, d v by d x बन गया। ये क्या बन गया, d v by d x. तो इसलिए हमने एक्सेलरेशन को क्या लिखा, v into d v by d x के इक्वल लिखा। अब हम इसे सेपरेट कर देते हैं, v d v किसके इक्वल आ जाएगा, minus mu x d x के इक्वल आ गया। अब हम इसे इंटीग्रेट करेंगे तो v square by two equal to minus mu x square by two plus c के इक्वल आ गया। ठीक है, c one constant of integration है। अब यहाँ पे हमें सी वन की वैल्यू निकालनी है, सी वन की क्या करनी है, वैल्यू निकालनी है। तो एक चीज़ केयरफुली सोचो, जब आप यहाँ तक आ जाओगे, झूले पे आपने एक्सट्रीम पोजीशन पे पहुँच गए, तो वेलोसिटी कितनी होगी, जीरो हो जाएगी। मतलब कि अगर हमने ओ ए डिस्टेंस को ए कंसीडर किया है, मतलब कि इस पॉइंट पे पोजीशन क्या है, एक्स इक्वल टू ए है, तो यहाँ पे वेलोसिटी कितनी होगी, जीरो होगी। कितनी, जीरो। तो हमें सी की वैल्यू निकालने के लिए कंडीशन अप्लाई करनी है कि जब एक्स की वैल्यू ए है तो वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, एंड पॉइंट पे वेलोसिटी जीरो ही होगी। तो ये वैल्यूज इसमें पुट कर दो, zero equal to minus mu a square by two plus c. तो यहाँ से आपके पास सी की वैल्यू आ गई mu a square by two के इक्वल। सी की क्या वैल्यू आ गई, ये वैल्यू आ गई। अब सी की ये वैल्यू आप यहाँ पे पुट कर दो, इसे इक्वेशन नंबर वन टू थ्री नाम दे दो जो आप देना चाहते हो। तो ये बनेगा v square by two equal to minus mu x square by two plus mu a square by two. एक चीज़ आपको कैंसिल होती हुई दिखाई दे रही है, दैट इज टू कट जाएगा यहाँ से, ठीक है। और वी स्क्वायर को हम क्या लिख सकते हैं, mu times a square minus x square लिख सकते हैं। तो v की वैल्यू क्या हो जाएगी, square root mu upon square root a square minus x square के इक्वल। तो ये v का एक्सप्रेशन आ गया। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और इसी एक्सप्रेशन से, वेलोसिटी के इसी एक्सप्रेशन से हम मैक्सिमम और मिनिमम वेलोसिटी निकाल सकते हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आप सोचो कि ये आपके पास झूला है, ठीक है, झूला यहाँ तक गया तो इसकी वेलोसिटी यहाँ पे जीरो हो जाएगी। जब वो वापस यहाँ पे आएगा तो इसकी वेलोसिटी मैक्सिमम होगी यहाँ पे इस मीन पोजीशन पे, और मिनिमम वेलोसिटी उसकी होगी एंड पोजीशन पे। तो हम यही कॉन्सेप्ट लगाएँगे मैक्सिमम वेलोसिटी के लिए। मैक्सिमम वेलोसिटी कब होगी, अगर x की वैल्यू जीरो होगी, और मिनिमम वेलोसिटी आपके पास कब होगी, अगर x की वैल्यू a होगी। अब ये वैल्यूज हम पुट कर देते हैं तो आपके पास क्या बनेगा, v equal to square root mu a square, तो म्यू इंटू ए, ये एक्सप्रेशन आपके पास मैक्सिमम वेलोसिटी का बन गया। अब इसमें अगर हमने x को a put कर दिया तो आपके पास ये वाली टर्म जीरो बन जाएगी, तो वेलोसिटी की मिनिमम वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो। मतलब सिंपल Harmonic Motion में वेलोसिटी की वैल्यूज ये होती है। काफ़ी बार जब आप O C T M S C entrance का एग्ज़ाम दोगे, एम एस सी एंट्रेंस का जब एग्ज़ाम दोगे, अगर उसमें डायनामिक syllabus होगा तो उसमें आपसे पूछा जाता है कि in simple Harmonic Motion, simple Harmonic Motion में जो मैक्सिमम वेलोसिटी होती है उसका एक्सप्रेशन होता है v square root mu a. तो वो कंफ्यूज यहाँ पे कर देगा कि ए के ऊपर भी ना स्क्वायर रूट डाल देगा, वो गलत हो जाएगा, ठीक है। और v minimum equal to square root mu a, इस तरीके से चार ऑप्शंस बनाने हैं, गलत मलत बना देगा, उनमें से एक ऑप्शन होगा ये वाला कि जिसमें मिनिमम वेलोसिटी जीरो होगी और मैक्सिमम वेलोसिटी की वैल्यू ये होगी। मूव ऑन करते हैं। अब इसी वेलोसिटी से हमें डिस्प्लेसमेंट निकालनी है, तो हमने क्या निकाला, अभी वेलोसिटी निकाल ली। वेलोसिटी का एक्सप्रेशन आपके पास है mu square root a square minus x square है। अब मैंने इस v की जगह पे क्या पुट कर दिया, d x by d t put कर दिया, d x by d t, mu times square root a square minus x square. अब इसे लिख सकते हैं d x upon square root a square minus x square equal to mu d t, ठीक है। डी टी बेसिकली इस साइड चला गया, वेरिएबल्स को सेपरेट कर दिया। वेरिएबल्स को सेपरेट करने के बाद हमने इसे इंटीग्रेट करना है। इंटीग्रेट जब आप करोगे तो आपके पास क्या बचेगा, d x upon a square minus x square equal to integral mu d t. तो इसका इंटीग्रल क्या बन जाएगा आपके पास, इसका इंटीग्रल होगा sine inverse x upon a equal to mu t plus c two, ठीक है। अब हमें सी टू की वैल्यू निकालनी है। अब कंडीशंस क्या आएंगी, दो कंडीशंस आएंगी, बहुत केयरफुली देखना, ये वाला पार्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। यहाँ से आपके पास क्वेश्चंस में एक ट्रिक प्ले होती है, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। देखो टाइम जीरो के ऊपर आपकी जो x की वैल्यू है, मतलब जो हमने डायग्राम ड्रॉ की है, टाइम जीरो के ऊपर जो x की वैल्यू है वो O पे हो सकती है, मतलब कि जो पार्टिकल है वो O पॉइंट पे हो सकते हैं या फिर वो एंड पॉइंट A पे हो सकते हैं। हम दो पॉसिबिलिटीज लेके चलते हैं।
ठीक है, तो नंबर वन पॉसिबिलिटी आपके पास क्या है कि अगर टाइम जीरो के ऊपर x की वैल्यू भी जीरो है, मतलब कि पॉइंट मीन पोजीशन पे ही लाई कर रहे हैं। सेकंड आपके पास अगर टाइम जीरो के ऊपर जो x की वैल्यू है वो a पे है, ठीक है, तो हमने क्या किया अब यहाँ पे साइन इनवर्स ये बनेगा zero equal to mu into zero plus C two. तो सी टू की वैल्यू आपके पास जीरो आ गई, सी टू की वैल्यू जीरो पुट कर देनी है हमें इस इक्वेशन में। तो आपके पास क्या बनेगा, ये बनेगा sine inverse x upon a equal to mu t. तो यहाँ से आप क्या लिख सकते हो, x upon a equal to sine mu t, और यहाँ से x equal to a sine mu t. तो ये x की वैल्यू आ गई डिस्प्लेसमेंट। ठीक है, इंपॉर्टेंट होने वाला है ये वाला पार्ट आपके पास कि x की वैल्यू a ये कैसे आई। ठीक है, और ये वैल्यू हमने कहाँ से कंसिडर की है, अगर आपका इनिशियल पॉइंट पे जो पार्टिकल है वो ओरिजिन या मीन पोजीशन या इक्विलिब्रियम पोजीशन पे पड़ा है। सेकंड थिंग आपके पास इस केस के लिए t equal to zero के लिए, तो यहाँ पे क्या होगा आपके पास, हम पुट करेंगे इसमें sine inverse a by a, sine inverse one equal to mu into zero plus C two. तो ये बनेगा pi by two, pi by two equal to C two बन जाएगा आपके पास, सी टू की वैल्यू पाई बाई टू आ गई। तो अब आपके पास क्या बनेगा, sine inverse, uh, one, sine inverse one की वैल्यू तो पाई बाई टू आ गई, सी टू आ गया, सी टू की ये वैल्यू आपने इसमें पुट करनी है। ठीक है, तो आपके पास क्या बनेगा, sine inverse x upon a equal to mu t plus pi by two. अब सिमिलर लाइंस पे रीअरेंज कर देंगे हम, that is x upon a को लिखेंगे sine mu t plus pi by two. और, अ, अब आपको पता होना चाहिए कि साइन 90 प्लस थीटा किसके इक्वल होता है, 90 प्लस थीटा होता है कॉस थीटा के इक्वल। तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे साइन 90 प्लस थीटा। तो आपके पास क्या देखने को मिलेगा, x upon a equal to cos mu t देखने को मिलेगा। और यहाँ से x की वैल्यू आपके पास क्या आ जाएगी, a times cos mu t आ जाएगी। ये x की वैल्यू है आपके पास। ठीक है, तो ध्यान में क्या रखना है, क्वेश्चंस में ट्रिक ये होगी जो काफ़ी सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं, उन्हें नहीं पता चलता कि कहाँ पे x की वैल्यू ये लेनी है और कहाँ पे x की वैल्यू ये लेनी है।
ये चीज़ आपको रिकॉग्नाइज करनी है, ये रिकॉग्नाइज करना है आपको क्वेश्चन को पढ़ के, ये चीज़ पहचाननी है आपको। क्या करनी है, क्वेश्चन को रीड करके आपको ये चीज़ पहचाननी है कि कहाँ पे एक्स की वैल्यू ये कंसिडर करेंगे और कहाँ पे एक्स की वैल्यू ये कंसिडर करेंगे। अगर उसने बोला है कि जो पोजीशन है वो एंड पॉइंट से मेज़र कर रहे हैं हम, तो वो ये वाली बात है कि रेस्ट से शुरू हुआ है, टाइम इक्वल टू जीरो पे वो शुरू हुआ है, ठीक है, एंड पॉइंट से, तो आप ये ले सकते हो। तो इस तरीके से ये कंप्लीट डेरिवेशन है आपके पास, जिसमें पोजीशन भी हमने देख ली। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो काफ़ी बार पेपर्स में पूछा जाता है, वो क्वेश्चन ये है कि पीरियोडिक मोशन की जो सिंपल Harmonic Motion है वो एक पीरियोडिक मोशन होते हैं जिसका time period 2 pi by square root mu होता है। क्या होता है जिसका time period 2 pi by square root mu. काफ़ी बार ये चीज़ भी ओ सी ई टी एग्जाम में पूछी जाती है, जो मैथ्स का एंट्रेंस एग्जाम होते हैं एम एस सी मैथ्स के लिए पी यू या काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ में, वहाँ पे पूछा जाता है कि सिंपल Harmonic Motion का पीरियड क्या होता है। तो ये हम डिस्कस करेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। होपफुली आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। पढ़ते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए।